तो क्या जैसा पॉल हेमन ने कहा मंडे नाइट RAW के एडिशन के अंदर कि ट्राइबल चीफ भी आ सकते हैं वर्ल्ड चैंपियनशिप के पीछे, तो इसके क्या कुछ प्लान्स और क्या जो ROMAN REIGNS है वो भी जीत सकते हैं WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP को, एंड और भी कुछ न्यूज एंड UPDATES इस वाली वीडियो में। So hello everyone and welcome back to new video. WWE draft हो चुका है ऑफिशियली वे में एंड। चलो ये बात तो हम लोग जानते हैं, लेकिन इस वीडियो के अंदर कुछ UPDATES जैसे क्या ROMAN REIGNS सही में WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP के पीछे जाएंगे, BACKSTAGE की Chaos के बारे में भी कुछ बात करने वाले हैं, GRAYSON WALLER जब आ रहे हैं Smackdown के शो के अंदर उनके फ्यूचर प्लान्स एंड indus sher वगैरह भी आ चुके हैं मंडे नाइट RAW में, एंड और भी कुछ न्यूज एंड UPDATES इस वाली वीडियो के अंदर। चलो जल्दी से कवर करते हैं सभी को। So without wasting any time let's begin this video. और वीडियो को पहले मैं शुरू करने वाला हूं हल्की सी गुड न्यूज के साथ में, जो कि मंडे नाइट RAW की कमेंट्री या फिर कह लो अनाउंसर्स चेंज होने के बारे में जुड़ी। बेसिकली कमेंट्री नहीं, मैं अनाउंसर ही कहना चाह रहा था। अगर आपको याद होगा जो Samantha Irvin है, जो कि रिकोशे की गर्लफ्रेंड है, वाइफ है, जो मर्जी कह लो, वो थी फ्राइडे नाइट Smackdown के शो के अंदर। तो जब गंथर मंडे नाइट RAW में गए, काफी लोगों ने कहा कि भैया ये क्या बात बनी, अब जो गंथर की अनाउंसमेंट है वो कौन करने वाला है। लेकिन रिसेंट टाइम में WWE ने बात पूरी तरीके से कंफर्म कर डाले, जो Samantha Irvin है वो मंडे नाइट RAW के अंदर जाएंगे, एंड जो माइक रोम जो कि मेल कॉमेंट मेल अनाउंसर है, सॉरी बेसिकली WWE के, तो वो जाने वाले हैं फ्राइडे नाइट Smackdown के एडिशन के अंदर, यानी कि ब्रांड स्विच के अंदर या फिर WWE draft के अंदर अनाउंसर्स भी चेंज होते हुए नजर आ रहे हैं। और आपको Samantha Irvin जाती हुई नजर आएंगी मंडे नाइट RAW के एडिशन में, एंड माइक रोम शिफ्ट हो चुके हैं फ्राइडे नाइट Smackdown के शो के अंदर। तो इस वाले पूरे चेंज को लेकर आपका क्या ओपिनियन है, शेयर करना कमेंट सेक्शन में। अब जो नेक्स्ट अपडेट है वो WWE draft के बारे में जुड़ी, जो कि और भी हुए मंडे नाइट RAW के एंड होने के बाद। जो पूरी लिस्ट है वो तुम लोग देख पा रहे हो। देखो फ्री एजेंट के अंदर अब कौन कौन है, ब्रॉक लेसनर है, ओमास है, वॉन वैगनर है, मुस्तफा अली है, जिगलर है, कॉर्बन है, Cedric Alexander, Shelton Benjamin, Apollo Crews और जाइनो क्विन। और बात करें अगर हम लोग RAW के बारे में, RAW की तरफ से जो भी फिलहाल सुपरस्टार्स एक तरह के ड्राफ्ट हुए RAW खत्म होने के बाद, वह Nikki Cross, Dana Brooke, Johnny Gargano, Angel Garza, Humberto Carrillo, Piper Niven, Xia Li, Tegan Nox, Emma, Riddick Moss, Indus Sher यानी कि जिंदर महल, वीर एंड शैंकी, शैंकी नहीं सॉरी वीर एंड हमारे सांगा, ये सभी के सभी मंडे नाइट RAW के अंदर ड्राफ्ट हो चुके हैं और ये लोग आपको एनएक्सटी से यहां आते हुए नजर आएंगे। और Smackdown के अंदर टमीना एंड GRAYSON WALLER जो है वो भी अपीयर होते हुए नजर आएंगे, ये बात यहां पर हुई है कंफर्म। तो भाई ये कुछ WWE के बड़े ड्राफ्ट यहां पर कंपनी ने अनाउंस किए शो खत्म होने के बाद। और indus sher को लेकर टू बी ऑनेस्ट मैं एक्साइटेड हूँ क्योंकि वो एक फैक्शन की तरह आ रहे हैं, तो होप से WWE उन्हें अच्छे तरीके से बुक करते हुए नजर आए और जस्ट उन्हें एक जॉबर या फिर एक नॉर्मल इंसान की तरह ट्रीट ना करे। और GRAYSON WALLER उस लौंडे का फिनिशर मुझे कुछ ज्यादा अच्छा लगता है, सो let's see Grayson क्या करते हुए नजर आए। और जो हमारी नेक्स्ट अपडेट है वो भी GRAYSON WALLER के बारे में जुड़ी है, because recent time के अंदर एक अपडेट आ चुकी है, सामने बताया जा रहा है WWE ने मेन रोस्टर के अंदर GRAYSON WALLER को इसलिए बुलाया because company के पास उनके लिए एक्चुअल में कुछ ज्यादा बड़े प्लान्स है। आप GRAYSON WALLER को ऑस्टिन थ्योरी से भी कंपेयर कर सकते हो, because theory और GRAYSON WALLER का जो सीन है मुझे कहीं ना कहीं हूबहू सेम लग रहा है कि दोनों कंपनीज के या फिर कंपनीज जो दोनों सुपरस्टार्स के अंदर पोटेंशियल अच्छा खासा देखती हैं, दैट्स वाई उन्हें मेन रोस्टर के अंदर बुलाया गया। और GRAYSON WALLER को भी Smackdown के शो के अंदर एक अच्छा खासा पुश मिलने वाला है। अब देखो पुश का हमेशा मतलब ये नहीं होता कि सामने वाला इंसान चैंपियन बन जाए, पुश इन द सेंस ये भी हो सकता है कि GRAYSON WALLER अच्छे मैचेस दे रहे हैं या फिर वो इन फ्यूचर हमें शायद मिड कार्ड चैंपियन भी बनते हुए नजर आए, लेकिन धीरे धीरे करके कंपनी उन्हें मैसिव पुश देने वाली है। और जब Smackdown में आके उनकी शुरुआत होगी मेगा पुश की, मैसिव पुश की, इसको लेकर आपका क्या ओपिनियन है, क्या आपके हिसाब से GRAYSON WALLER को मेन रोस्टर में पुश देना एक अच्छी चीज है या फिर नहीं। अब चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार रिसेंटली RAW के एडिशन के अंदर जो कि ड्राफ्ट को लेकर फाइनल शो था उसके BACKSTAGE कुछ Chaos के बारे में जुड़ी है। Because बताया जा रहा है कि रिसेंटली जो RAW का एडिशन है वहां पे BACKSTAGE पे Chaos एक्चुअल में ये था कि कंफ्यूजन टू बी ऑनेस्ट बहुत ज्यादा थी कौन सा सुपरस्टार कौन सी ब्रांड के अंदर जा रहा है, क्योंकि WWE बता रही थी कि भाई वो जान उसकी ना जेन्युइन रिएक्शन के लिए कोई सुपरस्टार्स को नहीं भी बता रही कि आप कौन सी ब्रांड में जा रहे हो या फिर आप कहाँ जा रहे हो, तो उसके कारण कमेंटेटर से लेकर सुपरस्टार तक सब में कंफ्यूजन थी, वो RAW में है या फिर Smackdown के शो में है। लेकिन इसको लेकर एक और अपडेट आई है सामने, बताया जा रहा है कि इतनी भी कंफ्यूजन नहीं थी कि भैया लोगों का मोराल डाउन हो जाए। एक्चुअल में जो लोगों का मोराल है वो काफी अप था। हाँ कंफ्यूजन हल्की बहुत थी, लेकिन उससे ये कोई ज्यादा WWE को बड़ी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। एक तरह की पुरानी रिपोर्ट को जो न्यू रिपोर्ट है फॉल्स टाइप बता रही कि भाई पिछली रिपोर्ट गलत थी, ऐसे वहां पर कुछ ज्यादा BACKSTAGE Chaos नहीं हो गया, जैसे मैं Chaos टर्म यूज कर रहा हूँ। लेकिन हाँ यहाँ पर थोड़ी बहुत कंफ्यूजन थी जो कि क्लियर हो गई। और WWE का जो BACKSTAGE के ऊपर मोराल है वो काफी हाई है, जिस तरीके सुपरस्टार्स को ड्राफ्ट के अंदर यूज किया गया है। अच्छा एक चीज बताना मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर, तुम्हारे हिसाब से इस साल का जो ड्राफ्ट है वो किसने जीता है, वो मंडे नाइट RAW के रोस्टर ने जीता या फिर फ्राइडे नाइट Smackdown के एडिशन ने। अब चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार ये वुमेन्स चैंपियनशिप के बारे में जुड़ी है। करंटली आप ये देख रहे हो कि जो बियांका बेलेर एंड हमारी रिया रिप्ले दोनों की दोनों SmackDown and Raw women's champion है, और यहाँ पर जो ज़्यादा सारी चीजें वो WWE ड्राफ्ट के बाद भी कंटिन्यू रहने वाले हैं। लेकिन रिसेंट टाइम में ज़ारो न्यूज की तरफ से एक अपडेट आई है सामने, और ज़ारो न्यूज ने बात रिवील की है कि जो new world heavyweight women's championship है वो भी कंपनी के अंदर आएगी। अब वो जो न्यू टाइटल्स है वो कब आने वाले हैं उसका जैसे मैंने पहले ही बताया था एग्जैक्ट कोई डेट नहीं है, लेकिन जो उसका डिजाइन है उसका पॉसिबल एक स्पॉइलर आया सामने। बताया जा रहा है जिस तरीके से हमारी male world heavyweight championship recently Raw में अनाउंस हुई है, चैंपियनशिप थोड़ी बहुत वैसी होने वाली है, बस स्ट्रैप ऑफकोर्स चेंज होते हुए नजर आएंगे। स्ट्रैप वहां पर WWE व्हाइट यूज करने वाली है, because अगर आपने देखा होगा RAW वुमेन्स चैंपियनशिप में भी और Smackdown वुमेन्स चैंपियनशिप में भी, चलो RAW में तो रेड हो जाता है, लेकिन Smackdown वुमेन्स चैंपियनशिप के अंदर WWE ने जो ब्लू स्ट्रैप है उनकी जगह पे व्हाइट स्ट्रैप यूज किए मोस्टली। तो बताया जा रहा है जो WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP होने वाले उसमें भी WWE व्हाइट स्ट्रैप रखेगी, उससे एक तो न्यूट्रल कलर हो जाता है और वो WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP कौन सी ब्रांड के अंदर जाती है चीज भी थोड़ी देखने लायक रहने वाली है। बाकी ये कुछ प्लान है WWE के पास में कि वुमेन्स के लिए भी एक और न्यू चैंपियनशिप इंट्रोड्यूस करवाती हुई नजर आएगी एंड वो चैंपियनशिप थोड़ी बहुत सिमिलर होने वाली है हमारी मेल WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP से। तो मैं एक्साइटेड हूँ किस तरीके से कंपनी वुमेन्स का भी जो डिजाइन है वो रिवील करती हुई नजर आएगी। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। इस बार ये जुड़ी है undisputed universal champion the tribal chief the head of the table यानी कि ROMAN REIGNS के बारे में। एंड क्या जो ROMAN REIGNS है वो भी WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP के पीछे आएंगे, जिस तरीके से पॉल हेमन ने टीज किया था रिसेंटली मंडे नाइट RAW के एडिशन के अंदर। तो देखो यहाँ पर जो रिसेंट टाइम में स्पेकुलेशन आ रही सामने वो ये कि ROMAN REIGNS का एज सच करंटली कोई भी प्लान नहीं है कि वो भी WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP के पीछे अभी से जाने वाले हैं। कंपनी देखो चाहती क्या है, कंपनी चाहती है WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP की जो हाइप है वो अच्छी खासी बनती भी नजर आए। इवन अगर आपने देखा होगा रिसेंटली RAW के एडिशन के अंदर ट्रिपल एच एक बार फिर से पूरी चैंपियनशिप को रीइंट्रोड्यूस करते हैं और बताते भी कि भैया इसमें RAW के सुपरस्टार्स कंपीट करेंगे, ऐसा होने वाला है वैसा होने वाला है। तो WWE overall hype build करना चाहती है। अब देखो फायदा क्या हुआ, पॉल हेमन ने आके टीज किया, पॉल हेमन ने ROMAN Reigns का नाम लिया WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP के पीछे। अब उसके लिए ये वाली वीडियो बन रही, टू बी ऑनेस्ट मैं यही कहूंगा। और अब इससे क्या है, अल्टीमेटली पब्लिसिटी ही होने वाली है WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP की, because video का टाइटल यही तो रहेगा, Roman Reigns WINNING World HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP। तो WWE का मेन यही मोटो है कि अपनी जो WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP है उसे उन्हें ज्यादा से ज्यादा प्रमोट करना, और अगर रोमन का नाम बीच में लाके जस्ट पॉल हेमन से WWE उसको हाइप कर पा रही है तो ऑफकोर्स कंपनी वो चीज करती हुई नजर आने वाली है। और ऊपर से हमने सेथ रॉलिंस को भी आते हुए देखा, तो उस चीज को हाइप तो ऑलरेडी से, तो कुल मिला के हाइप जनरेट करने के लिए WWE चीजों को ला रही, सारी चीजें WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP के अराउंड के भैया उसमें रोमन भी है, उसमें सेथ भी है, उसमें ये भी है, उसमें वो भी है। लेकिन एज सच करंटली ये बताया जाए प्लान्स नहीं कि जो ROMAN REIGNS है वो भी WORLD HEAVYWEIGHT CHAMPIONSHIP के पीछे जाएंगे, because अभी फिलहाल जो प्लान्स है उसके अकॉर्डिंग तो शायद ROMAN REIGNS WrestleMania 40 तक भी चैंपियन रहेंगे। चलो बाय the way इस वाली वीडियो को मैं यहीं पर एंड कर रहा हूं। अगर तुम्हें ये वाली वीडियो पसंद आई है नीचे वीडियो को कर देना लाइक, साथ ही में जो लोग हैं चैनल के ऊपर न्यू सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को भी कर देना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.